किचन में, घर में या फिर अदर हाउस होल्ड चोर्स को कंप्लीट करने में जितना टाइम हम देते हैं उतना ही टाइम हमें पर्सनली अपने लिए भी सिलेक्ट करना चाहिए। एंड उस टाइम में हम अपने लिए जो भी चीज़ें करना चाहते हैं, जो चीज़ें हमें पर्सनली बहुत ही ज़्यादा पसंद हैं, जो हमें एंटरटेन करती हैं, हमारे माइंड को फ्रेश रखती हैं, वो करनी चाहिए। तो इस तरह की चीज़ों को ध्यान में रखकर ही जब हम घर के बाकी के कामों को करेंगे और अपनी खुशी को सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस देंगे, क्योंकि हमें पता है हम होम मेकर हैं और घर में बहुत ही सारे इस तरीके के काम होते हैं जिन्हें मैनेज करने के लिए हमें स्मार्ट और एक फ्रेश माइंड की ज़रूरत होती है। तो वो हमें कहाँ से मिलेगा अगर हम अपना ही ख्याल नहीं रखेंगे। तो सबसे इम्पॉर्टेंट है कि सबसे पहले अपनी सेल्फ केयर करिए एंड then आप अपने बाकी के हाउस होल्ड चोर्स को बहुत ही स्मार्टली फिनिश कर पाएंगे। सो हेलो एवरीवन, नमस्ते and welcome to my channel, myself Neetu. And इस चैनल पर पोस्ट करती हूँ videos related to my home, home making, kitchen tips and tricks, जो मेरे लिए तो काफ़ी useful है एंड आपके लिए भी बहुत बेनिफिशियल होंगी। तो आज के वीडियो में बहुत ही अमेजिंग से आइडियाज़ या फिर आप कहिए कि हैक्स शेयर करूंगी। So let's begin.
गर्मियाँ आ चुकी हैं और मैं कर रही हूँ कपड़ों की सॉर्टिंग। कौन से कपड़े बाहर रखने हैं, कौन से कपड़ों को पैक करके रखना है। एंड इसी चक्कर में मुझे काफ़ी सारे इतने कपड़े मिले जो बच्चों को फिट नहीं आ रहे हैं। बच्चे बड़े हो गए और कपड़े उनको छोटे पड़ने लगे हैं। इसी तरीके से मेरे भी कुछ कपड़े ऐसे हैं जो पुराने हो गए हैं, फेडेड हो गए हैं और मैं उनको यूज़ नहीं कर रही हूँ। तो अभी तो कोई आइडिया नहीं आ रहा है कि इनको कहाँ पर रीयूज़ करें। तो इससे अच्छा है कि हम इनको पैक करके रख दें, जिससे ये एक्स्ट्रा स्पेस भी ऑक्यूपाई ना करें और दिखने में ऑकवर्ड भी ना लगे कि ये इस तरीके से पड़े हैं पुराने कपड़े। तो इसके लिए मैं ट्राई कर रही हूँ इस तरीके का एक Cushion cover. आप किसी भी तरीके का Cushion cover यूज़ कर सकते हैं, दिखने में थोड़ा सा एलिगेंट और एक उसकी अपीयरेंस है जो काफ़ी अट्रैक्टिव हो। तो सारे ही कपड़ों को फोल्ड करके और बहुत ही अच्छे से मैं इस Cushion cover के अंदर रख दूंगी, तो हमें फिलर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हमारे बेकार पड़े हुए कपड़े भी बहुत ही अच्छे से इसके अंदर फिक्स्ड होके आ गए हैं। तो अब इस Cushion cover को या इस कुशन को आप कहीं पे भी प्लेस करिए, एलिगेंट तो लग ही रहा है और जब भी कोई आएगा तो किसी को पता भी नहीं चलेगा कि आपने इसमें अपने पुराने कपड़े रखे हैं। डेफिनेटली ट्राई करिएगा। So let's move on to next hack. तो यहाँ पर है मेरी ये बेड साइड टेबल एंड इस पे देखिए कितना सारा मेस इकट्ठा हो गया है। मेरे बेटे के पैर में दर्द हुआ तो, तो बैंडेज बांधी थी एंड मॉर्निंग में जल्दबाजी में मैंने इसे यहीं पर छोड़ दिया। कुछ डायरी है, एसी का रिमोट है एंड एक एनवलप है। तो इन सारी ही चीज़ों को मैं क्लीन कर दूंगी, अभी मेरे पास टाइम है। एंड ये इस तरह के हाउस होल्ड जो काम है ना वो होते हैं, तो इनको हमें ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हमारे ऊपर बर्डन है, रोज़ाना ही हमें ये सब करना पड़ता है। नहीं, मुझे बिल्कुल अच्छा फील नहीं होता है अगर मैं इन चीज़ों को ऐसे ही छोड़ दूँ।
तो सबसे पहले तो मैं जो बैंडेज है उसको फ़ोल्ड करके रखूँगी और जो भी यहाँ पर एक्स्ट्रा सामान है उन्हें उनके प्लेस पे रख दूँगी एंड then मैं हैप्पी फील करूँगी, क्योंकि ये सारे ही काम अगर मैं नहीं करूँगी ना तो मैं चाहे जहाँ घूम के आ जाऊँ, चाहे जितना फ्रेश माइंड रखने की कोशिश करूँ, मुझे बिल्कुल अच्छा फील नहीं होता है क्योंकि मेरे घर के काम पड़े हुए हैं। तो ये सारी ही चीज़ें पर्सनली मुझे पसंद है करने में। और ये एक एनवलप है जो बेटे के स्कूल में बनवाया गया था एंड इसके अंदर में एक लेटर है जो मम्मी के लिए लिखा हुआ था। तो शाम को बेटे ने मेरे को पढ़ के सुनाया। उसके बाद बेटी को ध्यान में रख कर मैंने ये सारी ही चीज़ें यहाँ पे छोड़ दी क्योंकि उसे भी थोड़ा टाइम देना था। तो मॉर्निंग में जब बेटा स्कूल चला गया उसके बाद मैंने सारी ही चीज़ों को नीट एंड क्लीन कर दिया। और ये जो बॉटल आर्ट आप देख रहे हो ना, इसका वीडियो ऑलरेडी मेरे चैनल पर अपलोडेड है। अगर आप देखना चाहते हो कंप्लीट ट्यूटोरियल और इसे बनाना चाहते हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो हो गया मेरा प्यारा सा एक कॉर्नर रेडी एंड सारी ही चीज़ें नीट एंड क्लीन हो गई और मुझे बहुत हैप्पी फील हो रहा है। ये सारी ही चीज़ें मैं अपनी पर्सनल हैप्पीनेस के लिए करती हूँ और इसी के साथ में मेरा घर भी क्लीन हो जाता है। तो चलिए देखते हैं अब नेक्स्ट हैक या फिर आइडिया। तो मेरे पास है यहाँ पर इस तरीके की ये DIY कुछ प्लांटर या फिर फ्लावर बास बोलिए। मुझे DIY करना बहुत पसंद है एंड मेरे लिए ना स्ट्रेस बस्टर है। जब भी मुझे अच्छा फील नहीं होता है या कभी मैं लो फील करती हूँ या फिर नेगेटिव थॉट्स मेरे माइंड में आने की कोशिश करते हैं ना, तो मैं इस तरीके की चीज़ें करके जो भी मेरा बेकार सा टाइम है या जो नेगेटिव थॉट्स आने वाले होते हैं उन्हें वहीं पे स्टॉप कर देती हूँ। इससे मुझे तो बहुत अच्छा फील होता है, मेरा टाइम भी यूटिलाइज़ हो जाता है, साथ में नेगेटिविटी भी एंटर नहीं कर पाती है, ना तो हमारे माइंड में और ना ही हमारे घर में। और इसी के साथ में बहुत ही क्यूट से ब्यूटीफुल सी चीज़ें हमारे घर के लिए रेडी हो जाती हैं। तो काफ़ी टाइम पहले हमने एक जूस की बॉटल परचेज़ की थी जिसके साथ में इस तरीके के ये प्लास्टिक के ग्लास हमें मिले थे। तो इसको मैंने पूरा ही इस तरीके से जूट रोप से कवर कर दिया, ग्लूगन की हेल्प ली थी एंड साथ ही पैचेस देख रहे हो ना, ये मेरी पुरानी साड़ी के हैं जिन्हें मैंने फैब्रिक ग्लू की हेल्प से इसके ऊपर स्टिक कर दिया और इनमें पानी भर के मैं अपने बेडरूम में कुछ मनी प्लांट की ब्रांचेस लगा दूंगी। बहुत अच्छे से सर्वाइव करेंगे एंड समर सीजन में ये ग्रीनरी वाला लुक हमारे बेडरूम में बहुत अच्छा लगेगा एंड जब फ़ैन ऑन होगा और ये पत्तियां मूव करेंगी तो बहुत ही प्यारा सा लुक क्रिएट होगा। So let's move on to next. And यहाँ पर मैं अपने पुराने आर्टिफैक्ट्स को कलर कर रही हूँ। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो एक मेमोरी से रिलेटेड होती हैं एंड इनको हम फेंक भी नहीं सकते क्योंकि टाइम के साथ साथ जब हम उन चीज़ों के बारे में याद करते हैं तो बहुत अच्छा फील होता है एंड सोचते हैं अरे इसे तो हम वहाँ से लेकर आए थे। तो ऐसे ही जब हम रामेश्वरम पहली बार गए थे तब हम वहाँ से कुछ ये सामान लेकर आए थे जिसका कलर टाइम के साथ साथ थोड़ा बहुत फेड हो गया, तो इनके ऊपर मैं दोबारा से कलर कर दूँगी। ये सारी चीज़ें भी बहुत अच्छी लगती हैं एंड इस तरह की चीज़ें काफ़ी सारे पैसे भी बचाती हैं और एक प्यारा सा नया लुक क्रिएट कर देती हैं हमारे घर में। ये कैंडल होल्डर तब का है जब मैं पहली बार अपने हस्बैंड के साथ रहने आई थी, तो एक एग्जीबिशन लगी थी, वहाँ से हमने इस तरह के तीन परचेज़ किए थे। दो शिफ्टिंग में इधर उधर कहीं खो गए तो एक ही बचा मेरे पास। और अब है ये एक टेराकोटा का पॉट जिसे पेंट कर दिया और उसके ऊपर कुछ कलरफुल इस तरह के पोल्का डॉट्स क्रिएट कर दिए। तो इन सारी ही चीज़ों को मैं यहाँ पर ये जो एक शेल्फ़ है इसमें ऑर्गेनाइज़ कर दूँगी। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो करने से बहुत अच्छा फील होता है एंड घर में एक फ्रेश लुक क्रिएट हो जाता है। तो ये समर के लिए एक नया लुक मैंने क्रिएट किया है अपने घर में, जो मुझे एक नया फ्रेश और बहुत ही प्यारी सी वाइब क्रिएट करके देता है। तो इस तरह की चीज़ें भी आप कर सकते हो जो एक नया लुक दें और इन्हें देखकर आपको काफ़ी फ्रेश और अच्छा अच्छा भी फील होगा। तो चलिए अब देख लेते हैं अपनी नेक्स्ट हैक। यहाँ पर मैंने लिया है इस तरीके का ये एक फैब्रिक। मैं मार्केट से इसे सिर्फ हंड्रेड रुपीज़ में मैंने परचेज़ किया था एंड इसमें मेरा एक टेबल कवर एंड दो Cushion cover बहुत ही स्मार्टली मैंने बना लिए। तो अगर आपको भी कम पैसे में इस तरह की अफोर्डेबल चीज़ें, अच्छी चीज़ें मिलती हैं तो आप डेफिनेटली उनको परचेज़ करिए। एंड साथ में मैंने ली है यहाँ पर इस तरीके की वाइट कलर की ही ऊन, तो इससे मैं कुछ टैसल्स क्रिएट करूँगी कुछ इस तरीके से एंड इनको अपनी उंगलियों के ऊपर इस तरीके से लपेटूंगी, पूरा ही तीस बार मैं लपेटूंगी। आप जितना घना चाहते हो, पतला चाहते हो, उस तरीके से इसको लपेट सकते हो और एक टैसल मैं बना लूँगी। तो ये टैसल मैं एज अ रेफरेंस आपको शो कर रही हूँ क्योंकि कई सारे लोग हैं वो बोलते हैं कि आप इन चीज़ों को बनाने का तरीका भी बताइए, तो बहुत ही सिंपल तरीके से मैं बनाती हूँ, तो वही आपको शो कर रही हूँ। आप देख लीजिए कैसे इसको बनाना है। ये सारी ही चीज़ें मुझे बहुत अच्छी लगती हैं करनी एंड जब भी मुझे फ्री टाइम मिलता है मैं स्टिचिंग करने की कोशिश करती हूँ, कुछ ना कुछ पुराने कपड़ों से या फिर कुछ जो बचे हुए कपड़े रखे हैं लाइक ब्लाउज़ पीसेस हैं, कुछ कुर्तियों के कपड़े हैं, उनसे कुछ ना कुछ नया बनाने की कोशिश करती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है एंड एकदम से स्ट्रेस बस्टर मुझे लगते हैं एंड नेगेटिविटी तो मेरे पास आती ही नहीं है बिल्कुल भी, क्योंकि इस तरह की चीज़ें जब आप करोगे तो आपका दिमाग क्रिएटिविटी में जाएगा, ना कि नेगेटिविटी की तरफ। तो ट्राई करिए इस तरह की चीज़ों को करने का। और देखिए बातों ही बातों में मैंने इसमें टैसल्स भी लगा दिया और इसी तरीके से मैं बाकी के टैसल्स में लगा के इनको ट्रिम कर दूंगी, जिससे इनकी जो लेंथ है वो इक्वल हो जाए और अच्छे से इनका एक व्यू आ जाए। सारे ही टैसल्स कम्प्लीटली लग चुके हैं, ट्रिम भी होने ही वाले हैं। तो आप भी ऐसी चीज़ें ट्राई करिए जो आपको पसंद हैं और जो आपके लिए स्ट्रेस बस्टर हैं। खाली टाइम का कुछ इस तरीके से यूटिलाइज़ करिए आप अपने माइंड को फ्रेश और एक अच्छा सा अपीयरेंस देने के लिए।
मेरी सारी ही चीज़ें बनके रेडी हो गई हैं और मुझे बहुत अच्छा फील हो रहा है एंड समर सीज़न के लिए ये सारी ही चीज़ें जस्ट परफेक्ट हैं, बहुत अच्छे से कॉम्बिनेशन क्रिएट हो गया। नेक्स्ट है मेरे पास इस तरीके का ये फ़ोटो फ्रेम। ये काफ़ी टाइम पहले मैंने बनाया था एंड आप देख लीजिए, क्योंकि मुझे एक कमेंट आया था कि आपने ये कैसे बनाया। तो फ्रेम मैंने मार्केट से परचेज़ किया था एंड इसके अंदर फ़ोटो की जगह मैंने एक फैब्रिक के ऊपर ये इस तरह के पैच लगा दिए जो मेरी पुरानी कुर्ती के थे एंड इसको फ्रेम के अंदर रख के मैंने पैक कर दिया। तो अब मैं इसे चेंज करूँगी। चेंज करने के लिए मैंने लिया है इस तरीके के अपने बेटे की एक पुरानी स्क्रैप बुक का एक पेपर एंड इसी के साथ में मैं ले रही हूँ इस तरीके का ये एक प्रिंटेड पेपर। ये मोस्टली आपको जो भी आपकी स्टेशनरी शॉप है वहाँ पर मिल जाएगा या ऑनलाइन भी मिल जाएगा। तो स्टेशनरी शॉप पे ही मैं जाके इसको लिया था एंड टेन पीसेस मुझे अराउंड फिफ्टी और सिक्सटी रुपीज़ के मिले थे। तो उसमें से ही मैंने ये पेपर कट किया है एंड सिंपली इसको ग्लू की हेल्प से मैं इस प्लेन पेपर के ऊपर बिल्कुल ही सेंटर में स्टिक करूँगी, जिससे चारों ही साइड्स में मुझे बराबर ही एरिया मिले। एंड कुछ इस तरीके से स्टिक करेंगे तो ये भी एक अच्छा सा आइडिया है। अगर आपको ज़्यादा क्रिएटिविटी नहीं आती है, आपको पेंटिंग नहीं आती है, स्टिचिंग नहीं आती है, तो आप सिंपली इस तरह की चीज़ें भी ट्राई कर सकते हो अपने घर को डेकोरेट करने के लिए और अपने माइंड को एक पॉजिटिव वे में यूज़ करने के लिए। तो देखिए उसी फ्रेम के अंदर मैंने इस पोस्टर को या फिर इस डिज़ाइन को भी फिक्स कर दिया और मेरा बढ़िया सा एक फ्रेम रेडी हो गया। आप भी डेफिनेटली इसे ट्राई करिएगा।
So friend, this is all about today's video and इसी तरीके से मैं अपने सारे ही काम करती हूँ जो करके मुझे बहुत ही अच्छा फील होता है। ये कोई बर्डन नहीं है हमारे लिए, हमें ही सारे काम करने हैं और इन कामों को अगर आप बर्डन की तरह लोगे तो आपका माइंड बिल्कुल भी फ्री नहीं होगा। आपके सारे ही काम जो है ना वो पेंडिंग पड़े रहेंगे, क्योंकि आप सोचोगे अरे आज नहीं कल कर लेंगे, कल नहीं परसों कर लेंगे, घर के काम है इन्हें तो रोज़ाना ही करना पड़ता है। तो इन चीज़ों को बर्डन की तरह नहीं, एक इंजॉयबल मोमेंट की तरह लीजिए। ये टास्क हैं जो आपको कंप्लीट करने हैं। इस तरह से जब आप करेंगे तो आपका माइंड बिल्कुल ही फ्री रहेगा। और बोलते हैं ना कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है, तो आपको अपने आप को बिजी रखना है और इस तरीके से बिजी रखना है कि आप अपनी छोटी-छोटी खुशियों का ख्याल रखें। ऐसा नहीं है कि बाकी के काम करते हुए आप अपनी खुशियों को भूल जाएं। तो I hope कि आपको बहुत पसंद आया होगा वीडियो। बहुत ही जल्दी लेकर आऊँगी अमेजिंग सा video. Till then enjoy your home making and अपनी खुशियों का ध्यान रखिए। Bye bye.